यह Bible in one year का हिंदी प्रकरण है नवा दिन चीजों को सही करने के लिए परमेश्वर पर भरोसा करें मुझे और पीपा को साथ में क्रॉस वर्ड्स करने में मज़ा आता है जब हम किसी संकेच शब्द पर अटक जाते हैं तो हम हार नहीं मानते बलकि हम अगले संकेच शब्द पर बढ़ते हैं जब भी हमें उत्तर मिलता है तो यह हमें और भी संकेच शब्द को हल करने में मदद करता है अंत में कभी-कभी हम लगभग सारी पहेली हल कर देते हैं हलांकि ऐसा कभी-कभी ही होता है एक तरह से बाइबल के कुछ मुश्किल भाग पढ़ना क्रोसवर्ड पहेली को हल करने जैसा होता है पेचिता भाग में फंसे रहने के बजाए आप उस पध्यान्शों का उपियो कर सकते हैं जिनहें आप समझ चुके हैं ताकि आप कुछ और मुश्किल पध्यान्शों को हल कर सकें अक्सर मुझे बाइबल में कुछ मुश्किल पध्यांशों को समझने में कठिनाई आई है लेकिन मुझे कुछ चीजों को समझना मुश्किल भी लगता है कि दुनिया में ऐसा क्यों होता है यह मुझे अन्याई पूर्ण नजर आता है इसके लिए कोई आसान जवाब नहीं है मुझे कल के पध्यांश से दूसरा बढ़िया अलंकारिक प्रशन अच्छा लगा क्या सारी प्रत्वी का न्याई न्याई न करे आप इस बात से आश्वस्त हो सकते हैं कि अंतिम दिन में जब सब कुछ प्रगट हो जाएगा आप परमेश्वर का सिध न्याई देखेंगे तब हर कोई कहेगा यह बिलकुल सही है चीजों को सही करने के लिए परमेश्वर के पास असिमित समय है आज का हर एक पध्यांश हमें इस सच्चाई के बारे में बताता है कि अंत में परमेश्वर चीजों को सही करेंगे भजन सहीता साथ एक से नौ तक विश्वास कीजिए कि सच्या न्याय होगा कुछ लोग सोचते होंगे कि परमेश्वर पर भरोसा करने से जो न्याय करते हैं दुनिया में हिंसा होगी वास्तों में ठीक इसका विपरीत होगा जब लोग परमेश्वर के सच्य न्याय पर भरोसा करना बंद कर देंगे तो वे इसे अपने हाथों में लेने के लिए ललायत होंगे और अपने शत्रूं से बदला लेने का प्रयास करेंगे दाउद को भरोसा था कि न्याय होगा, यह की परमेश्वर न्याय करेंगे और वह भी सच्चाई से करेंगे, मुझ पर दोश लगाने वाले न्यायले में भर गए हैं, यह न्याय का समय है, सिहासन पर अपना स्थान ग्रहन कर, अपनी भूमी की चुंगी के लिए पहुँच, म मैं तयार हूँ, अपने फैसले पर स्थिर रहे, दूसरे शब्दों में दाउद को भरोसा था कि परमेश्वर उसके शत्रों से निप्टेंगे, यदि आपको विश्वास है कि परमेश्वर सचा नियाय करेंगे, तब आप इसे उनके हाथों में सौप सकते हैं, और वह करें जो इश्व ने कहा है, अपने शत्रों से प्रेम करें। जब मैं आपके सिद्ध नियाय पर भरोसा करूँगा, तो मुझे बदला लेनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बलकि मैं अपने शत्रों से प्यार करूँगा और उन लोगों के लिए प्रार्थना करूँगा, जो मुझे सताते हैं। नयानियम मत्ती साथ के चौबीस से आठ के बाईस तक इशू पर विश्वास कीजिए, जिनहें परमेश्वरने सभी नियाय सौपे हैं। इशू घरों को बनाने के बारे में सब कुछ जानते थे, वह मिस्त्री का काम करते थे और उन्होंने सुतार के रूप में काम किया था, जिस उदाहरन का उन्होंने प्रयोग किया है, वह वास्तविक और व्यवहारिक है, दो व्यक्ती जिन्होंने घर बनाने का निरने लिया इसमें कोई शक नहीं कि उनका इरादा इसमें रहने का और इसका आनन मनाने का था शायद अपने परिवार वालों के साथ दोनों ऐसा घर बना रहे थे जो लंबे समय तक टिके हमारा जीवन उन घरों के समान है परन्तो उनका महत्व अनन्त काल के लिए है किसी भी घर की महत्वपूर्ण विशेशता उसकी नीव होती है ये घर दिखने में थोड़ा अलग होंगे लेकिन एक घर की नीव चटान पर बनी हुई थी उसी तरह से दो जीवन एक जैसे दिख सकते हैं लेकिन उनकी नीव में फरक तप प्रमानित होता है जब अचानक से जीवन में तुफान आएगा आप इस दुनिया में चुनोतियों का सामना करते हैं ये कई तरह से आती हैं सफलता भी एक परिक्षा हो सकती है और कभी-कभी दबाव, तकलीफ, बिमारी, वियोग, दुख, सदमा, त्रासदी, सताव और असफलता भी अंत में हम सभी को मृत्यू और परमेश्वर के नियाय का सामना करना पड़ेगा यहेजकेल में परमेश्वर ने नियाय को संदर्भित करने के लिए बरसात, तूफान, आंधी की छवी बनाई गई है लेकिन पुराने नियम में नियाय की भाषा सिमित नहीं है यहां और कई जगहों पर इशू हमें आने वाले नियाय के चेतावनी देते हैं जैसा की नए नियम के अन्य लेखकों ने भी दिया है जब मेह बरसा और बाड आई और उस घर पर टकरें लगी परंतु वह नहीं गिरा क्योंकि उसकी नीव चटान पर डाले गई थी लेकिन जो बालू पर बनाया गया था वह गिर कर सत्यानाश हो गया परिक्षा इस जीवन में हो सकती है या न्याय के दिन में आ सकती है इशू के अनुसार इसे निश्चित ही आना है फिर भी आपको भय में जीना है यह आसान नहीं है लेकिन इसकी निश्चितता का एक उपाय है जब आपके घर की नीव की जाँच की जाए तो यह मजबूत रहे। यह जानना संभव है कि आपका जीवन सुरक्षित है या नहीं। इशु हमें बताते हैं कि मुख्य फरक यह है कि बुद्धिमान मनुश्य इशु के वचनों को सिर्फ सुनता ही नहीं बलकि इसे मानता भी है। दूसरी तरफ मूर्ख मनुश्य हलांकि वह इशु के वचन को सुनता है पर उस पर चलता नहीं है। ज्यान को कारी में लाना जुरूरी है, हमारा सिध्धान्त हमारे जीवन को प्रभावित करना चाहिए, वरना हम अपने घर बालू पर बना रहे हैं. इशू के वचन सबसे पहले उन पर विश्वास करने की बुलाहट है हमारा उधार इशू में विश्वास करने और आग्या पालन में जीने से है आप इशू के नियाई पर पूरी तरह से भरोसा कर सकते हैं क्योंकि परमेश्वर ने स्वयम उन्हें अधिकार दिया है इशू सुवधार के विश्वास को देख कर चकित हो गए उन्होंने कहा मैं तुम से सच कहता हूं कि मैंने इसराइल में ऐसा विश्वास नहीं पाया उसका यह विश्वास सावित हुआ क्योंकि सुवधार ने विश्वास किया कि ईश्यू के कहने ही से उसके सेवक को चंगाई मिल गई है उसके विश्वास का मूल आधार काफी गहरा था सुभेदार जान गया जैसा की सेना में होता है किसी व्यक्ति को अधिकार तब मिलता है जब वह किसी के अधिकार के नीचे होता है इसलिए इश्यू का अधिकार अपने पिता के अधीन रहने से आता है सुवेदार ने देखा कि जब इश्यू बोले तो परमेश्वर बोले इसके अलावा यह सिध्ध न्याय किसी मनुश्य की तकलीफ से अलग नहीं है हम जानते हैं इश्यू ने अन्याय का अनुभव कारावास, यंत्रना और सूली पर चड़ कर अनुभव किया लेकिन इस पध्यांश में हम देखते हैं कि उन्होंने बिमारी का भी अनुभव किया हमारी और से और बलकी बेघर होने का भी ऐसे बहुत ही कम तकलीफे होंगी जिनका अनुभव इश्यू ने नहीं किया पिता आपका धनिवाद की मेरी कमजोरियों में केवल इश्यू ही मुझे सांतवना देते हैं लेकिन उन्होंने मेरे पापों का दंड भी खुद पर ले लिया ताकि मुझे डरना न पड़े पुराना नियम उत्पती उन्नीस का एक से दस के अठारा तक विश्वास करें कि सारी धर्ती का नियाई सब कुछ सही कर देगा कल हमने देखा कि अबरहाम ने सोदोम और गुमोरा के लिए याचना की हम नहीं जानते कि उनके पाप क्या थे लेकिन प्रभू ने कहा सोदोम और गुमोरा की चिलाहट बढ़ गई है और उनका पाप बहुत भारी हो गया है आज के पध्यांच से ऐसा प्रतीत होता है कि उनके पाप में सामोहिक बलातकार की भयानक प्रथा शामिल थी हम यहेज केल सोला में पढ़ते हैं कि उनके पाप में घमंड, पेट भर के भुजन करना, बेपरवाह होना शामिल था उन्होंने गरीबों और जरूरत मंदों की कभी मदद नहीं की परमेश्वर कहते हैं कि यदि सोदोम और गुमोरा में दस धर्मी जन भी हों तो उनकी खातिर मैं इसका नाश न करूँगा मैं दस के कारण भी उनका नाश न करूँगा उन्होंने केवल धर्मी जन को चले जाने का हर एक अवसर दिया जब लूत हिच किचाया तब स्वर्गदूत ने उसका और उसकी पतनी का और उसकी बेटियों का हाथ पकड़ा और उन्हें सुरक्षित रीती से शहर से बाहर गया क्योंकि प्रभू की दया उन पर थी लूत की पतनी पर नियाय काफी गंभीर लगता है इसके पीछे चाहे जो भी कारण हो और मुझे विश्वास नहीं है कि मुझे उत्तर पता है परन्तु यह निश्चित है कि एक उधारन स्थापित करता है ईश्व ने कहा लूत की पतनी को याद करो हमें पीछे मुड़कर नहीं देखना है यदि हमने पाप में जीवन छोड़ दिया है तो फिर से हमें उसमें नहीं जाना है उन्हें कहा गया था अपने जीवन के खातिर भागो उसी तरह से हमें भी बुरी इच्छाओं को त्यागने के लिए कहा गया है बलकि अबरहाम भी पाप के बिना नहीं था निश्चित ही उसने वही पाप बार बार दोहराया सारा को अपनी पतनी के रूप में भेजना और उसे लगभग व्यविचार करने को उकसाना बाइबल का संदेश यह है कि परमेश्वर केवल पापियों को बचाते ही नहीं है बलकि वे पापियों का उपयोग भी करते हैं उन्होंने अबरहाम को आशीश दी और उसकी प्रार्थना का उत्तर दिया हमारे पाप के बावजूद परमेश्वर हमारा उपियोग करते हैं क्योंकि वह दयालू है और परमेश्वर ने ईशु में खुद पर सजा ली है प्रभू नियाय के दिन के लिए मसी का क्रूस मुझ में जो बदलाव लाता है उसके लिए आपका धनिवाद आपका धनिवाद क्योंकि मैं विश्वास कर सकता हूँ कि अंत में सारी प्रिथवी का नियाय सब कुछ सही कर देगा मत्ती आठ का छे प्रभू उसने कहा मेरा सेवक घर में जोले का मारा बहुत दुकी पड़ा है सुबेदार ने ना केवल अपने परिवार और दोस्तों की चिंता की बलकि उसके लिए भी जिसने उसके लिए कार्य किया था हाला कि सुबेदार एक बाहरी व्यक्ती था और उसके धार्मिक समुदाय का हिस्सा नहीं था वो अपने सेवक के लिए इशु के पास गया विश्वास हर तरह की अनपेक्षित जगहाओं में पाया जा सकता है। आज का वचन इसलिए जो कोई भी मेरे इन शब्दों को सुनता है और इन पर चलता है उसकी तुलना उस बुद्धिमान मनुश्य से होगी जिसने अपना मकान चटान पर बनाया। मत्ती साथ का चौबीज।